स्वागत है एक बार फिर से आप सभी साथियों का Drishti PCS के स्पेशल करंट अपडेट प्रोग्राम में। मैं हूं सलमान और आज हम जिन सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे वो बीते हफ्ते कुछ ऐसी खबरें जो कि आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है, जिनके ऊपर समसामयिकी से संबंधित कोई सवाल बनाया जा सकता है, तो उन खबरों के तर्ज पर सवाल को बना करके इस एपिसोड के माध्यम से आप सभी तक पहुंचाने का एक प्रयास रहता है, जिससे कि जो आगामी परीक्षा में जो भी समसामयिकी से संबंधित खबरें हैं उनसे जोड़ करके कोई भी सवाल अगर बनाया जाता है तो उसको सरल रूप से आप लोग उसे परीक्षा में हल कर सके। तो एपिसोड की शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। सवाल है, हर साल कब देश में नौसेना दिवस मनाया जाता है? नौसेना दिवस यानी कि Navy Day की यहां पर बात कर रहा है। विकल्प है 4 दिसंबर, 6 दिसंबर, 8 दिसंबर या 10 दिसंबर। तो नौसेना दिवस की अगर हम बात करें तो ये प्रत्येक वर्ष 4 दिसंबर को मनाया जाता है। वर्ष 1971 में जब भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध शुरू हुआ था तो भारतीय नौसेना के द्वारा पाकिस्तानी नौसेना का जो मुख्यालय था उसको निशाना बनाते हुए एक ऑपरेशन शुरू किया गया था 4 दिसंबर को। हालांकि जो ये जंग की शुरुआत हुई थी उसकी शुरुआत 3 दिसंबर से ही हो गई थी, लेकिन जो ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया था ये 4 दिसंबर से लॉन्च किया गया था भारतीय नौसेना के द्वारा। इसीलिए 4 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष नौसेना दिवस या Navy Day सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है भारत में। आइए इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को एक बार देख लेते हैं। तो ये जो ऑपरेशन शुरू किया गया था भारतीय नौसेना के द्वारा उसका नाम था ऑपरेशन ट्राइडेंट, और ये कब शुरू किया गया था? 4 दिसंबर को शुरू किया गया था। लेकिन जो जंग थी यानी भारत और पाकिस्तान के बीच वर्ष 1971 में जो युद्ध शुरू हुआ था वो 3 दिसंबर को ही शुरू हो गया था। और इसके अंतर्गत पाकिस्तान ने भारतीय हवाई क्षेत्र और सीमावर्ती क्षेत्र में जब अटैक किया था तो इसका जवाब देते हुए भारतीय नौसेना के द्वारा पाकिस्तानी नौसेना के मुख्यालय को निशाना बनाया गया था ऑपरेशन ट्राइडेंट के अंतर्गत। तो ये इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें रही। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला सवाल है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा millets smart nutritive food conclave का आयोजन किया गया है? विकल्प है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, कंपनी कार्य मंत्रालय, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय या सबसे अंत में है शिक्षा मंत्रालय। तो अभी हाल ही में वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा Millet smart nutritive food conclave मनाया जा रहा है और इसके अंतर्गत अगर हम बात करते हैं तो भारत के जो पूरे वैश्विक स्तर पे मिलेट से यानी बाजरे का उत्पादन होता है उसमें से 41 प्रतिशत केवल भारत में उत्पादित किया जाता है, यानी कि एक बहुत बड़े स्तर पर बाजरे का उत्पादन केवल भारत में किया जाता है। लेकिन जो मुख्य बात है यानी जो मुख्य चिंता की बात है इसके अंतर्गत, वो सिर्फ इतना है कि इतने बड़े पैमाने पर उत्पादन होने के बावजूद भी भारत जो बाजरे का निर्यात करता है वो मात्र एक प्रतिशत ही है, जो कि एक चिंता का विषय है। यहां पर अगर देखें तो इकतालीस फीसदी बाजरा जो है पूरे विश्व उत्पादन का अकेले भारत उत्पादित करता है, लेकिन मात्र एक प्रतिशत ही इसका निर्यात भारत के द्वारा अन्य देशों में किया जा रहा है। तो ये अपने आप में एक चिंता का विषय है और ये सोचने की बात है कि किस तरह से भारत द्वारा इसके निर्यात को बढ़ावा दिया जाए, किस तरह से इसमें और विकास किया जाए। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। हाल ही में 4 दिसंबर को पूर्व राष्ट्रपति आर वेंकटरमन की जयंती थी। इनका जन्म किस राज्य में हुआ था? विकल्प है केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश। अगर पूर्व राष्ट्रपति आर वेंकटरमन की हम बात करें तो ये भारत के आठवें राष्ट्रपति थे और इनका जन्म जो है 4 दिसंबर वर्ष 1910 में हुआ था। कहां पर हुआ था? तंजौर जिले में, जो कि तमिलनाडु में है। यानी कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा सी वाला हो जाएगा, यानी कि पूर्व राष्ट्रपति आर वेंकटरमन का जन्म तमिलनाडु राज्य में हुआ था। ये एक वकील थे, साथ ही साथ एक राजनीतिज्ञ थे। इन्होंने अपने जीवन का एक काफी लंबा अरसा भारत की राजनीति में व्यतीत किया। साथ ही साथ ये एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी थे। अगर इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को देखें, जैसा कि मैंने बताया कि इनका जो जन्म हुआ था तंजौर जिले में हुआ था, तमिलनाडु में। तंजौर जिले में एक स्थान है पट्टुकोट्टई, तो इनका जन्म यहीं पर हुआ था। अगर इनके पूरे नाम की बात करते यानी आर वेंकटरमन की बात करें तो पूरा नाम इनका रामास्वामी वेंकटरमन था। 4 दिसंबर 1910 को इनका जन्म तंजौर जिला जो कि तमिलनाडु में स्थित है वहां पर इनका हुआ था। अगर इनकी बात करें तो इन्होंने आठवें राष्ट्रपति के रूप में 25 जुलाई वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी को शपथ ली थी। और अगर इनकी मृत्यु की बात करें तो 27 जनवरी वर्ष 2009 में इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया था। तो ये इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें रही। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। दुनिया भर में विश्व मृदा दिवस यानी world soil day कब मनाया जाता है? विकल्प है 5 दिसंबर, 7 दिसंबर, 9 दिसंबर या 10 दिसंबर। तो मृदा के संसाधनों का सतत रूप से किस तरह से प्रबंधन किया जाए, साथ ही साथ सॉइल की जो फर्टिलिटी है यानी कि मृदा के स्वस्थ किस तरह से रखा जाए, इन सभी मुद्दों पर चर्चा करने के लिए प्रत्येक वर्ष 5 दिसंबर को world soil day यानी विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। और अगर इसकी बात करें तो वर्ष 2002 से ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व मृदा दिवस मनाए जाने की कवायद शुरू कर दी गई थी। किसके द्वारा की गई थी? International union of soil sciences यानी आईयूएसएस के द्वारा यह बात रखी गई वर्ष 2002 में कि विश्व मृदा दिवस को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाना चाहिए। और इसकी इस बात का समर्थन जो है थाईलैंड के द्वारा भी मिला, साथ ही साथ खाद्य एवं कृषि संगठन के द्वारा भी इस बात का समर्थन किया गया। तो कुल मिलाकर के जब यह प्रस्ताव रखा गया और विभिन्न देशों, विभिन्न जो संगठन है उसके द्वारा जब इसका समर्थन किया गया तो यूएन जनरल असेंबली ने वर्ष 2014 के दिसंबर माह में इसे सेलिब्रेट करने के लिए जो प्रस्ताव था उसका स्वीकार कर लिया गया। और इस तरह से जो पहला विश्व मृदा दिवस था उसका आयोजन वर्ष 2014 में किया गया था। अगला सवाल है, चीता आईयूसीएन की किस कैटेगरी में शामिल है? विकल्प है इंडेंजर्ड, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, वल्नरेबल या लीस्ट कंसर्न। अगर हम चीते की बात करें तो चीता जो है, अगर पूरे पृथ्वी ग्रह की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर जो भूमि पर सबसे तेज चलने वाला जानवर है तो वो चीता ही है। साथ ही साथ जो जीनस है, अगर हम इसकी जीनस की बात करते हैं तो इस जीनस के अंतर्गत जो बिल्ली होती है वो इसी ग्रुप में रखा जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि बड़े जानवर यानी कि जो बिल्ली का फैमिली है उस फैमिली के अंतर्गत बड़े जानवरों में जो चीता है कम खतरनाक जानवर है और इसको आईयूसीएन की वल्नरेबल कैटेगरी में यानी जो रेड डाटा लिस्ट है आईयूसीएन की उसके अंतर्गत वल्नरेबल की कैटेगरी में, वल्नरेबल की श्रेणी में रखा गया है। वहीं अगर हम इसकी बात करें, इसकी वैज्ञानिक नाम की बात करें तो इसका वैज्ञानिक नाम जो है एसिनोनिक्स जुबेटस है। कभी-कभी प्रश्न में पूछ लिया जाता है, चूंकि ये जो है अभी वल्नरेबल की कैटेगरी में शामिल किया गया है आईयूसीएन में, तो संभावना बन सकती है कि इसके वैज्ञानिक नाम को भी परीक्षा में पूछ लिया जाए। तो यहाँ पर जो इसका वैज्ञानिक नाम है एसिनोनिक्स जुबेटस, ये महत्वपूर्ण हो जाता है। और जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं वल्नरेबल, तो इसे वल्नरेबल की श्रेणी में रखा गया है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अगला प्रश्न है, technotex 2023 का आयोजन कहां किया जाएगा? विकल्प है नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई या लखनऊ। तो technotex है क्या, सबसे पहले इसे जान लें। यहां पर यह दो शब्दों से मिलकर बना है, टेक्नो यानी कि टेक्नोलॉजी अर्थात तकनीकी, और टेक्स मतलब टेक्सटाइल जो कि कपड़ा उद्योग से संबंधित है। यानी टेक्निकली अगर हम बात करें तो टेक्नोलॉजी टेक्सटाइल की बात कर रहे हैं। यह जो है एक वैश्विक स्तर पर ही नहीं बल्कि वैश्विक स्तर के जितने भी मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं या वस्त्र उद्योग से संबंधित जो भी निर्माता हैं या उसके अन्य जो हितधारक हैं, इस तरह का एक मंच प्रदान करता है इन सभी हितधारकों के मिलने के लिए और इनके नेटवर्किंग को बढ़ाने के लिए, जिससे कि कपड़ा उत्पादन यानी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसको किस तरह से और ज्यादा विकसित किया जा सके। तो इसके संबंध में भारत के वस्त्र मंत्रालय के द्वारा फिक्की के सहयोग से इसका आयोजन मुंबई में किया जा रहा है। यानी कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ये बी वाला हो जाएगा। इससे संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातों को देखें तो इसका आयोजन जो है वर्ष 2023 में 22 फरवरी से लेकर के 24 फरवरी के दौरान मुंबई में आयोजन किया जाएगा इसका। और इसके अंतर्गत जैसा कि मैंने बताया कि टेक्सटाइल उद्योग का यह सबसे बड़ा आयोजन है और इसके अंतर्गत मुख्य रूप से न केवल भारत बल्कि वैश्विक स्तर पर जितने भी शीर्ष कंपनियां हैं कपड़ों से संबंधित, यानी कि कपड़ा उद्योग से संबंधित जो भी शीर्ष कंपनियां हैं वैश्विक स्तर के, उनके सीईओ, निर्माताओं, वस्त्र उद्योग से जुड़े सहकर्मियों, खरीद और उसके प्रबंधन से जुड़े जो भी हितधारक हैं उनके, और साथ ही आपूर्तिकर्ताओं के मिलने के लिए एक पहुंच और नेटवर्किंग का अवसर प्रदान करने वाला ये एक तरह से मंच है। और इसका जो आयोजन किया जा रहा है भारत सरकार के वस्त्र मंत्रालय के द्वारा फिक्की के सहयोग से किया जा रहा है। फिक्की यानी कि federation of Indian chambers of commerce industry के सहयोग से किया जा रहा है। तो ये कुल मोटी मोटी बातें रही इससे संबंधित। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न से पहले आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक सूचना है दृष्टि संस्थान की ओर से कि आगामी बिहार की जो मेंस की परीक्षा लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली है उसके लिए दृष्टि संस्थान की ओर से कक्षाएं शुरू कर दी गई है। न केवल मेंस के लिए ही बल्कि संस्थान की ओर से अगली जो प्रीलिम्स की परीक्षा आयोजित की जाएगी उसके लिए भी दृष्टि संस्थान की ओर से कक्षाएं शुरू कर दी गई है। और इन कोर्सों में प्रवेश लेने के लिए या इनसे संबंधित कोई भी जानकारी आप सभी चाहते हैं तो इस दिए गए संपर्क नंबर पर कॉल करके अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और इस कोर्स में प्रवेश ले सकते हैं। तो चलते हैं आगे की तरफ।
अगला सवाल पूछा गया है, हाल ही में सूचना और प्रसारण मंत्री ने कहां पर स्थित अग्नि कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी में virtual drone e learning platform का उद्घाटन किया है? विकल्प है बेंगलुरु, चेन्नई, हैदराबाद या अहमदाबाद। तो अभी हाल ही में सूचना और प्रसारण मंत्री ने अग्नि कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी में virtual drone e learning platform की शुरुआत चेन्नई में की है। ये चेन्नई में स्थित है। आइए इससे जुड़ी कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातों को देखते हैं। ये जो शुरुआत की गई है ये देश में इस तरह का अपने आप में एक पहली शुरुआत है। देश के पहले drone skilling and training virtual e learning platform का उद्घाटन किया गया है। तो प्रश्न इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि देश के पहले ड्रोन स्किलिंग एवं training virtual e learning platform की शुरुआत कहां से की गई है? तो आपका उत्तर हो जाएगा चेन्नई। और चेन्नई में कहां से? अग्नि कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी। ये कॉलेज भी महत्वपूर्ण हो जाता है परीक्षा के मद्देनजर, क्योंकि कभी-कभी सीधे तौर पर उस स्थान, उस जगह या उस विद्यालय या यूनिवर्सिटी जहां से इसकी शुरुआत की जाती है उसको भी प्रश्न में पूछा जा सकता है। तो यहां पर अग्नि कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी जो है परीक्षा के मद्देनजर महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं। और इस शुरुआत के अवसर पर चेन्नई में ही स्थित गरुड़ एरोस्पेस की विनिर्माण इकाई में पहला 1000 नियोजित ड्रोन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी लॉन्च किया गया है मंत्री जी के द्वारा। और इसके अलावा गरुड़ एरोस्पेस की ड्रोन यात्रा ऑपरेशन ट्रिपल सेवन को भी हरी झंडी दिखाई गई है। तो यहां पर ऑपरेशन ट्रिपल सेवन किससे संबंधित है, इस तरह से करके भी प्रश्न आगामी परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो ऑपरेशन ट्रिपल सेवन भी परीक्षा के मद्देनजर महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला सवाल पूछा गया है, हाल ही में किस कंपनी ने भारत में एंटी मिस इंफॉर्मेशन अभियान लॉन्च किया है? विकल्प है माइक्रोसॉफ्ट, मेटा, अमेजन या गूगल। तो सोशल मीडिया पर कोई भी ऐसी खबर जिससे कि जनता में रोष उत्पन्न हो जाता है या वैचारिक मतभेद के चलते एक लड़ाई शुरू हो जाती है या विभिन्न धर्मों, विभिन्न संगठनों के मध्य कोई इस तरह की बात शुरू हो जाती है जिससे कि देश की राष्ट्रीयता और अखंडता पर प्रभाव पड़ता है, तो इससे बचने के लिए गूगल के द्वारा एक अभियान की शुरुआत की गई है और वो अभियान है एंटी मिस इंफॉर्मेशन अभियान। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ये डी वाला हो जाएगा और इसके अंतर्गत प्री बंकिंग वीडियोस का इस्तेमाल किया जाता है। और ये प्री बंकिंग वीडियोस क्या करती हैं कि ऐसी वीडियोस जो कि सोशल मीडिया पर या गूगल से संबंधित जो अन्य प्लेटफॉर्म है जैसे यूट्यूब वगैरह है, वहां पर इस तरह की कोई भी वीडियो जब वायरल होने वाली है तो उनसे ही क्या करती है, ये निपटान करती है। यानी कि ऐसी वीडियो को प्रचारित और प्रसारित होने से प्री बंकिंग वीडियोस क्या है, रोकती है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा गूगल हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं।
अंतरराष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन आईसीएओ की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1940, 1944, 1950 या उन्नीस सौ सत्तावन। इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वर्ष 1944 हो जाएगा। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को अगर देखें तो प्रत्येक वर्ष अंतरराष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस 7 दिसंबर को मनाया जाता है और इसके अंतर्गत नागरिक उड्डयन के महत्व को बढ़ावा देने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस दिन की स्थापना की गई थी। यानी कि ये जो 7 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया जाता है, इसकी शुरुआत या इसकी पहल जो है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा की गई थी। क्यों की गई थी? कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो नागरिक उड्डयन से संबंधित सेवाएं हैं इनके विकास को बढ़ाने के लिए। और इसकी जो स्थापना की गई थी ये कब की गई थी? तो संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ही वर्ष 1944 में शिकागो में अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन पर कन्वेंशन के दौरान अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन यानी आईसीएओ का स्थापना की गई थी। और इसके अंतर्गत यानी आईसीएओ की परिषद की अगर हम बात करें तो प्रत्येक चार साल में अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस के लिए एक थीम भी स्थापित की जाती है। और वर्ष 2023 के लिए जो थीम स्थापित की गई है या वर्ष 2023 तक की जो थीम स्थापित की गई है वो वैश्विक विमानन विकास के लिए नवाचार को आगे बढ़ाना। तो यहाँ पर ये जो थीम है ये परीक्षा के मद्देनजर महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि सीधे-सीधे परीक्षा में कभी-कभी यही पूछ लिया जाता है या इस तरह से प्रश्न बनाया जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस के तहत इसकी थीम वर्ष 2023 तक क्या रखी गई है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा वैश्विक विमानन विकास के लिए नवाचार को आगे बढ़ाना। तो ये रही बात इस प्रश्न से संबंधित। अगले प्रश्न को देखते हैं। हाल ही में आरबीआई ने repo rate में इजाफा किया है। वर्तमान में भारत की repo rate क्या है? पांच दशमलव सात जीरो प्रतिशत, पांच दशमलव नौ जीरो प्रतिशत, छह दशमलव दो जीरो प्रतिशत या छह दशमलव दो पांच प्रतिशत। तो अभी हाल ही में बात करें तो एक दो दिन पहले ही आरबीआई की एक बैठक हुई थी और आरबीआई की बैठक के दौरान जो बात निकल करके आई है उसके अंतर्गत जीरो दशमलव तीन प्रतिशत इसमें इजाफा करने की बात की गई थी, यानी repo rate में। और इस तरह से अगर वर्तमान में बात करें तो जो भारत की repo rate है छह दशमलव दो पांच प्रतिशत हो गई है। यहां पर अगर हम बात करें तो repo rate, repo rate क्या होती है? तो repo rate के अंतर्गत जब कोई भी बैंक, खासकर अगर यहां पर बात करें वाणिज्यिक बैंकों की, तो जब वाणिज्यिक बैंक जो है देश के केंद्रीय बैंक यानी आरबीआई से उधारी लेते हैं, उधार लेते हैं, तो उसके लिए उन्हें केंद्रीय बैंक को कुछ पैसे देने होते हैं। तो वो पैसे की प्रतिशतता क्या है? छह दशमलव दो पांच प्रतिशत, यानी वो जो भी उधारी लेते हैं उस पर केंद्रीय बैंक जो है छह दशमलव दो पांच प्रतिशत। अभी वर्तमान की अगर बात करें तो ये जो प्रतिशत है अभी वर्तमान का है, जो कि एक दो दिन पहले ही जारी हुआ है। तो छह दशमलव दो पांच प्रतिशत के दर से केंद्रीय बैंक जो है उन वाणिज्यिक बैंकों से ब्याज चार्ज करता है।
तो ये इससे संबंधित कुछ बातें रही। अगले प्रश्न को देखते हैं। हाल ही में किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने एक ocean wave energy converter विकसित किया है? विकल्प है आईआईटी मद्रास, आईआईटी रुड़की, आईआईटी दिल्ली या आईआईटी बॉम्बे। इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा आईआईटी मद्रास हो जाएगा। अभी हाल ही में आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने एक ocean wave energy converter विकसित किया है और इसका जो मुख्य काम होता है, मुख्य काम ये होता है कि जो समुद्री लहरें हैं या जो समुद्री तरंगे हैं, उन तरंगों का प्रयोग करके बिजली उत्पादन करना। यानी कि यह एक ऐसी तकनीक है जिसमें समुद्री तरंगों का प्रयोग करके बिजली का उत्पादन किया जाता है। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को भी देख लेते हैं। तो इसका परीक्षण यानी कि इस कन्वर्टर के जो परीक्षण था नवंबर 2022 के दूसरे सप्ताह में ही सफलतापूर्वक कर लिया गया था और इस उपकरण को तमिलनाडु के तूतीकोरिन के तट से लगभग 6 किलोमीटर दूर 20 मीटर की गहराई वाले स्थान पर तैनात किया गया है। तो प्रश्न में यह भी पूछा जा सकता है कि इस कन्वर्टर को कहां पर स्थापित किया गया है, तो आपका उत्तर हो जाएगा तमिलनाडु में स्थित तूतीकोरिन के पास। और इसके अंतर्गत एक लक्ष्य रखा गया है कि अगले तीन वर्षों में जो समुद्र की लहरें हैं या उनकी जो तरंगे हैं उनका प्रयोग करके एक मेगावाट बिजली का उत्पादन करना। अगला प्रश्न है, भारत और बांग्लादेश मैत्री दिवस कब मनाया जाता है? पांच दिसंबर, छह दिसंबर, सात दिसंबर या आठ दिसंबर? तो भारत और बांग्लादेश मैत्री दिवस जो है छह दिसंबर को मनाया जाता है और इसका आयोजन जब भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बांग्लादेश की यात्रा पर वर्ष 2021 में गए हुए थे तो तभी से इसका आयोजन किया जाता है। और अभी हाल ही में भारतीय उच्च आयोग जो कि बांग्लादेश में स्थित है, वहां पर ढाका में मैत्री दिवस की इक्यावनवीं वर्षगांठ इन्होंने मनाई है। वर्ष 1971 में इसी दिन यानी कि 6 दिसंबर के दिन भारत ने बांग्लादेश की मुक्ति से 10 दिन पहले ही बांग्लादेश को एक स्वतंत्र और संप्रभु राष्ट्र के रूप में दर्जा दे दिया था। और इसके अंतर्गत अभी हाल ही में उच्च आयोग के द्वारा ढाका में मैत्री दिवस का आयोजन किया गया है। इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा 6 दिसंबर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता की पहली शेरपा बैठक कहां आयोजित की गई? नई दिल्ली, जयपुर, उदयपुर या मुंबई?
तो जी ट्वेंटी के जो भी शासनाध्यक्ष है या जो शेरपा है या प्रतिनिधि है, उनकी बैठक जो है भारत की अध्यक्षता में अभी हाल ही में राजस्थान स्थित उदयपुर में आयोजित की गई है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा उदयपुर हो जाएगा। तो ये रहा हमारे आज के एपिसोड का अंतिम प्रश्न और इस अंतिम प्रश्न के साथ आज के एपिसोड के यहीं पर विराम देंगे। हमें उम्मीद है जिन सूचनाओं और जिन तथ्यों को इन सवालों के माध्यम से आप तक पहुंचाया गया वो आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। लेकिन यदि आपकी कोई क्वेरी है या कोई भी ऐसा सुझाव जिससे कि हम अपने इस एपिसोड को और भी बेहतर तरीके से आप तक पहुंचा सकते हैं तो आप लोग सादर आमंत्रित हैं। तो मिलते हैं अगले हफ्ते इसी एपिसोड के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।